हेलो दोस्तों, Let's play Barbie में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर पिंकी अकेले सो रही है। अरे लेकिन मुन्ना और सिद्धार्थ कहाँ पर हैं? और यहाँ पर काजल बैठी हुई है। अरे पिंकी को क्या हो गया है? सब लोग उठ गए हैं और पिंकी अभी तक सो रही है। कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? अरे पिंकी उठ जाओ, सुबह हो गई है, कब तक सोओगी? सब लोग उठ गए हैं, आठ बज गए हैं, जल्दी से उठ जाओ। इतनी देर तक तो तुम कभी भी नहीं सोती हो। क्या हो गया, कोई मसला है क्या? बताओ मुझे। अरे पिंकी इतनी देर तक तो कभी नहीं सोती है, क्या हो गया? मुझे जाके देखना चाहिए क्या पिंकी को? हाँ, अरे लगता है मुझे भाभी बुला रही हैं, लगता है सुबह हो गई है। अरे हाँ सब लोग उठ गए हैं, मैं अभी तक सो रही हूँ। अरे बाप रे, तो आठ बज गए हैं, चलो मैं जल्दी से उठती हूँ। ये मुझसे क्या हो गया, मैं अभी तक सो रही हूँ। अरे ये क्या, अरे मेरे चेहरे पे सब क्या है? इतने सारे पिंपल मेरे चेहरे पे कैसे निकल गए? अरे मेरा चेहरा कितना ज्यादा गंदा दिख रहा है, मैं क्या करूँ? <laughs> इतने ज्यादा पिंपल कैसे निकल गए मेरे चेहरे पर? मेरा पूरा चेहरा खराब हो गया, मैं क्या करूं? कितने बड़े बड़े पिंपल हैं, अब मैं इन्हें कैसे हटाऊं? <laughs> मेरा चेहरा। <laughs> अरे पिंकी को क्या हुआ, इतना ज्यादा रो क्यों रही है? जाके देखती हूँ मैं। क्या हुआ पिंकी, तुम्हें बताओ मुझे। रुक जाओ, मैं आ रही हूँ तुम्हारे पास। अरे नहीं नहीं भाभी, मुझे कुछ भी नहीं हुआ है, आप चिंता मत कीजिए, मैं आ रही हूँ। अरे मुझे तो लगता है कुछ ना कुछ गड़बड़ जरूर है, चलो मैं जाके देख के आती हूँ। आखिर पिंकी इतनी जोर जोर से क्यों रो रही थी, चलो जाती हूँ। अरे नहीं नहीं पिंकी, मैं आती हूँ, कुछ प्रॉब्लम है लगता है तुम्हें। अरे भाभी तो मेरी बात मान ही नहीं रही, वो इसी तरफ आ रही है। अगर उन्होंने मेरा पिंपल भरा चेहरा देख लिया तो वो तो बहुत ही ज्यादा हंसेंगी। अरे आखिर रातों रात इतना सारा पिंपल मेरे चेहरे पे कैसे निकल गया? अरे हाँ आइडिया, चलो मैं इन्हें जल्दी जल्दी मेकअप करके छुपा लेती हूँ, फिर भाभी मेरे ऊपर नहीं हंसेंगी। अच्छा वो घर पे सिद्धार्थ जी नहीं है, नहीं तो वो तो मुझे चिढ़ाने का कोई भी मौका नहीं छोड़ते हैं। चलो मैं जल्दी से मेकअप करके अपने सारे पिंपल छुपा लेती हूँ। और फिर यहाँ पर पिंकी जल्दी जल्दी मेकअप करने लगती है। अरे ये क्या, ये तो एक भी पिंपल नहीं छुपे। चलो चलो थोड़ा सा और पाउडर लगाती हूँ, शायद छुप जाए इस बार। और फिर यहाँ पर पिंकी ढेर सारा पाउडर अपने चेहरे पर लगाने लगती है। छुप जा छुप जा सारे पिंपल। अरे बाप रे कितने ज्यादा भद्दे हैं, इतने बड़े बड़े हैं। अरे तो छुपे ही नहीं। अरे रुक जाओ पिंकी, मैं आ रही हूँ। क्या हुआ तुम्हें, कोई मसला है क्या? रुक जाओ, मैं आ रही हूँ। अरे भाभी तो इसी तरफ आ रही, मैं क्या करूँ मैं क्या करूँ? अरे हाँ चलो जल्दी से घूंघट ले लेती हूँ, भाभी मेरा चेहरा नहीं देखेंगी। मैं आ रही हूँ पिंकी, रुक जाओ। क्या हुआ तुम्हें? अरे ये क्या, अरे तुमने इतना बड़ा घूंघट क्यों लिया हुआ है पिंकी, बताओ मुझे। इससे पहले तुमने इतना बड़ा घूंघट कभी भी नहीं लिया। <laughs> तुम बिना कुछ भी करती रहती हो। <laughs> अरे नहीं नहीं भाभी, ऐसी कोई बात नहीं है। वो बात ये है कि मैंने व्रत रखा है कि मैं सबसे पहले सिद्धार्थ जी का चेहरा देखूंगी, इसीलिए आप चिंता मत कीजिए, सिद्धार्थ जी आ जाएंगे तो मैं घूंघट हटा दूंगी, ठीक है ना। वैसे बताइए क्या काम है? क्या कहा? अरे मुझे तो कुछ गड़बड़ लगती है पिंकी, रुक जाओ मैं अभी देखती हूँ। तुमने अपना चेहरा क्यों छुपाया हुआ? अरे अरे भाभी क्या कर रही, रहने दीजिए भाभी। अरे अरे पिंकी रुक जाओ, क्यों भाग रही हो? देखने दो मुझे तुम्हारा चेहरा, क्या हुआ तुम्हारे चेहरे को, रुक जाओ। अरे भाभी आप तो मेरे पीछे पड़ गई, जाने दीजिए जाने दीजिए, कोई बात नहीं। अरे अब तो मैं तुम्हारा चेहरा देख के ही रहूंगी, क्या बात है। <laughs> हाँ हाँ रुक जा पिंकी, मैं तो तुम्हारा चेहरा देख के ही रहूंगी आज। अरे भाभी क्या आप मेरे पीछे पड़ गई? अच्छा ठीक है रुक जाइए, मैं अभी आपको अपना चेहरा दिखा देती हूँ। क्या कहा? सच में दिखाओ मुझे। ये देखिए भाभी मेरे चेहरे पर, अरे ये क्या पिंकी, तुम्हारे चेहरे पे तो ढेर सारा पिंपल निकल गया है रातों रात, ये कैसे हुआ? अरे भाभी मुझे भी नहीं पता कितने सारे पिंपल मेरे चेहरे पे कैसे निकल गए, कितना ज्यादा भद्दा दिख रहा है मेरा चेहरा, मैं क्या करूं? अरे पिंकी इतना ज्यादा मेकअप नहीं करते हैं, वो केमिकल से भरपूर होते हैं, उन्हें चेहरे पर लगाओगी तो ऐसा ही होगा ना। देखो कितना सारा पिंपल निकल गया, इतना ज्यादा प्रोडक्ट यूज नहीं करना चाहिए चेहरे पर। अरे भाभी अब मैं क्या करूँ, अगर सिद्धार्थ जी और बच्चे आ गए तब तो वो मुझे बहुत ही ज्यादा चिढ़ाएंगे, मैं अपना मुंह कहाँ छुपाऊं? वैसे भाभी आप भी तो मेकअप करती हैं, ऐसा तो नहीं है कि आप मेकअप नहीं करती, पर आपका चेहरा इतना ज्यादा गोरा और एकदम साफ कैसे है बताइए मुझे? आपके चेहरे पे तो एक भी पिंपल नहीं है। अरे हाँ पिंकी, मैं मेकअप लगाती हूँ, लेकिन मैं घरेलू नुस्खे भी ट्राई करती रहती हूँ अपने चेहरे पर। हल्दी का उपटन, दही का उपटन, केले का, सब कुछ मैं लगाती रहती हूँ, इसीलिए मेरे चेहरे पर एक भी पिंपल नहीं है। अच्छा रुक जाओ, मैं तुम्हारे लिए भी उपटन बना के लाती हूँ, ठीक है ना, फिर तुम्हारा पिंपल ठीक हो जाएगा। क्या भाभी आप सही कह रही हैं, क्या मेरा पिंपल ठीक हो जाएगा? जल्दी से बना के लगा दीजिए ना भाभी। अरे हाँ हाँ रुक जाओ, मैं अभी बेसन और दही का उपटन बना के लेके आती हूँ, तुम्हारा चेहरा एकदम ठीक हो जाएगा, बैठ जाओ तुम। हाँ ठीक है भाभी, जल्दी से बना के लेके आइए, मैं बैठ रही हूँ। अरे मुझे बेसन के उपटन के बारे में तो कुछ पता ही नहीं, चलो मैं जल्दी से बेसन लेके जाती हूँ। बेसन तो हमारे चेहरे के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। अब जाके थोड़ा सा शहद और हल्दी भी ले आती हूँ, इससे तो, तो चेहरा एकदम सॉफ्ट हो जाएगा और मुलायम भी हो जाएगा और पिंपल भी हट जाएंगे चेहरे से। थोड़ा सा और रुक जाओ पिंकी, मैंने सारा सामग्री इकट्ठा कर लिया है, बस सिर्फ क्या लाना है? अरे हाँ दही लेके आना है, दही से तो हमारा चेहरा एकदम खिल जाता है। और फिर यहाँ पर काजल दही लेकर आने लगती है। चलो ये भी ले आई हूँ, इसके अंदर दही, उसके बाद हाँ दो चम्मच बेसन डाल देती हूँ।
ये एक, चलो इसमें डाल देती हूँ और दूसरा चम्मच भी डाल देती हूँ इसके अंदर। ये दो, बस हो गया, इतना काफ़ी है। अब चलो इसे जल्दी से मिक्स कर लेती हूँ। इसके बाद अरे हाँ, एक चुटकी हल्दी डाल देती हूँ इसके अंदर, ज़्यादा नहीं डालूंगी नहीं तो पिंकी का चेहरा एकदम पीला पीला हो जाएगा। <laughs> बस उतना ही डालूंगी जिससे पिंपल हट जाए, इससे स्किन एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। अरे वाह भाभी, आप तो कमाल हैं, आपको तो सब पता है कि किसमें क्या गुण है। अरे हाँ पिंकी, ये सब मेरी दादी ने मुझे सिखाया था। उन्हें घरेलू उपटन बनाना बहुत ज़्यादा पसंद था, वो मेरे चेहरे पे हमेशा ही लगाया करती थी। रुक जा, अब यही उपटन मैं तुम्हारे चेहरे पे लगाऊंगी, अगर एक भी पिंपल बचा ना फिर बोलना मेरा नाम बदल देना तुम। <laughs> चलो उपटन तो बनके एकदम तैयार है, अब मैं जल्दी से पिंकी के चेहरे पे लगा देती हूँ। रुक जाओ पिंकी, मैं अभी लगाती हूँ तुम्हारे चेहरे पर। अरे भाभी कितना ज़्यादा ठंडा है। <laughs> अरे हाँ पिंकी, ठंडा तो होगा, इसके अंदर दही है। चलो मैंने अच्छे से लगा दिया तुम्हारे चेहरे पे। अब पंद्रह मिनट आराम करो, जब ये सूख जाएगा फिर उसके बाद धुलना। अभी आराम करो। हाँ ठीक है भाभी, मैं पंद्रह मिनट आराम कर लेती हूँ। अरे ये तो ढेर सारा उपटन बच गया, मैं इसका क्या करूँ? अरे भाभी इसे बिल्कुल भी मत फेंकना, ये तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, आप अपने चेहरे पे लगा लीजिए ना, आपने इतनी मेहनत से बनाया है। और फिर यहाँ पर काजल और पिंकी दोनों उपटन लगा लेती हैं और पंद्रह मिनट के लिए सो जाती हैं। और फिर इधर से स्वीटी आ जाती है। अरे अरे बापले, ये तो भूत है। अरे इनके घर में भूत कहाँ से आ गए? अरे बापले, भूत भूत भूत, चलो चलो जल्दी भागती हूँ मैं, भूत है, भागो भागो जल्दी भागो। और फिर इधर से सिद्धार्थ आ जाता है।
अरे क्या चिंकी भूत भूत करके भाग रही हो, कहाँ है भूत?
अरे देखिए वहीं पर होंगे भूत, मैंने अपनी आंखों से देखा है, जल्दी देखिए वहीं पर है। अरे बापले चिंकी, तुम सही कह रही थी, यहाँ पर तो दो दो भूत हैं। अरे मुझे लगता है तुम्हारी मम्मी और चाची के भूत खा गए।
अरे बच्चों चुप हो जाओ, श्श्श, मैं अभी इन भूतों को बताता हूँ इनकी हिम्मत कैसे मेरे घर में आने की। अभी इन्हें मजा मैं चखाता हूँ, रुक जाओ। अरे इन भूतों को मैं अभी अपनी लाठी से बताता हूँ।
ए भूत भूत है भूत भूत।
अरे बच्चों तुम लोग चुप रहो, बिल्कुल भी आवाज़ मत करना। इन भूतों को तो मैं अभी मजा चखाता हूँ अपनी लाठी से। देखो तो मेरे घर में कैसे आराम कर रहे हैं।
अरे सिद्धार्थ जी आप, अरे अरे पर आपने ये लाठी क्यों ली हुई है हाथ में, बताइए मुझे। अरे अरे क्या हुआ? अरे सिद्धार्थ तुमने ये लाठी क्यों ली हुई है अपने?
अरे तुम सबको धोने के लिए, रुक जाओ, कहाँ भाग रहे हो भूतों, रुक जाओ।
अरे सिद्धार्थ जी छोड़िए हमें, सिद्धार्थ जी अब ये क्या कर रहे हैं? मैं पिंकी हूँ, रुक जाइए।
रुक जाओ भूतों।
अरे सिद्धार्थ जी मैं पिंकी हूँ और ये भाभी हैं, आप ये क्या कर रहे हैं बताइए। अरे हाँ सिद्धार्थ मैं तुम्हारी भाभी हूँ, तुम हमें मारोगे क्या?
अरे मुझे बेवकूफ बनाना इतना आसान नहीं है, समझे भूतों, मैं तुम लोगों को छोड़ूंगा नहीं। अरे मेरी पिंकी जी ऐसे बिल्कुल भी नहीं दिखती हैं।
अरे सिद्धार्थ जी आप तो एक नंबर के बुद्धू हैं। अच्छा रुक जाइए, हम अभी अपना चेहरा साफ करके आते हैं, फिर आपको पता चल जाएगा।
हाँ ठीक है, दो मिनट के अंदर जल्दी से आओ, ठीक है ना?
हाँ ठीक है सिद्धार्थ जी, चलिए चलिए भाभी चलते हैं। अरे हाँ पिंकी जल्दी चलो, नहीं तो ये सिद्धार्थ तो हमें पीट पीट के हमारा भुर्ता ही बना देगा। <laughs> देखा देखा स्वीटी, वो दोनों भूत कैसे बुद्धू बना के भाग गए तुम्हारे चाचू को।
चलिए भाभी जल्दी चलिए। वैसे भाभी रुकिए, आपने कुछ नोटिस किया क्या? जरा मेरा चेहरा देखिए, मेरे चेहरे से सारे पिंपल गायब हो गए। हुर्रे, देखिए <laughs> एकदम साफ हो गया मेरा चेहरा। अरे भाभी thank you आपका, आपका उपटन तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा था, उससे तो मेरा सारा पिंपल गायब कर दिया। अरे हाँ मैंने कहा था ना कि तुम्हारा सारा पिंपल ठीक हो जाएगा। अब चलो चलो जल्दी से चलो, नहीं तो सिद्धार्थ हमें छोड़ेगा नहीं, हमें लाठियों से मार मार के हमारा भुर्ता ही बना देगा। अरे हाँ हाँ चलो चलो भाभी जल्दी चलते हैं, सिद्धार्थ जी भी ना एक नंबर के बुद्धू ही हैं। ये देखिए सिद्धार्थ जी, हम अपना चेहरा साफ करके आ गए, ये देखिए हमारा चेहरा। अरे हाँ मुझे माफ कर दीजिए पिंकी जी भाभी, मुझे माफ कर दीजिए, सॉरी, मुझे गलत फहमी हो गई थी इन बच्चों की वजह से।
<laughs> अरे हाँ पिंकी तुम एकदम सही रही हो।
<laughs> सिद्धार्थ जी आप तो बुद्धू है नंबर के। <laughs>
क्या सिद्धार्थ जी आप भी ना।
अरे रहने दीजिए, कितना हंसेंगी भाई। <laughs>
अरे चलो कोई बात नहीं, अंत भला तो सब भला। दोस्तों अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।